नमस्कार। कला संवाद में आपका मैं कुमुद दीवान स्वागत करती हूँ। आप इतने तन्मय भाव से कला संवाद देखते हैं, इसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद भी करती हूँ। जब कला का साधक कला के चिंतन मनन और अध्ययन की तरफ अग्रसर होता है तो वो संगीतज्ञ, कला मर्मज्ञ और कलाविद की तरह स्थापित हो जाता है। आज कला संवाद में हमारा सौभाग्य है कि हमारे बीच ऐसी ही एक शख्सियत, ऐसी एक हस्ती जो महान कलाविद हैं, वो आज उपस्थित हैं। उनसे हम बातचीत करेंगे और संवाद करेंगे।
इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र के कार्यकारी सदस्य प्रोफेसर भरत गुप्त शास्त्रीय संगीतज्ञ, कलाविद, सांस्कृतिक विश्लेषक और प्रसिद्ध वक्ता हैं। आपने टोरंटो विश्वविद्यालय से अंग्रेजी में एमए और एमएस विश्वविद्यालय बड़ौदा से पीएचडी की। पंडित उमाशंकर मिश्र से सितार का प्रशिक्षण और स्वामी कृपालवानंद और आचार्य बृहस्पति से शास्त्रीय ग्रंथों की शिक्षा ली। इसलिए आपके लेखन में पूर्वी और पश्चिमी दार्शनिक प्रणालियों के आवश्यक मूल्यों का स्वाभाविक दर्शन होता है। डॉक्टर भरत गुप्त ने धर्मशास्त्र सहित भारतीय संस्कृत ग्रंथों की व्यापक व्याख्या की है। भारतीय नृत्य शास्त्र, नाट्यशास्त्र और संगीत से जुड़े तमाम विषयों पर आप देश ही नहीं विदेशों में भी व्याख्यान देते हैं। प्रोफेसर भरत गुप्त ने करीब 40 साल दिल्ली विश्वविद्यालय में शिक्षण कार्य किया। भारत सहित बेल्जियम, अमेरिका, यूरोप, कनाडा और ग्रीस के अनेक विश्वविद्यालयों में भारतीय संगीत और नाट्य सिद्धांत पर तीन दशक में 2000 से ज्यादा भाषण दिए हैं। हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत और ग्रीक के विद्वान डॉक्टर भरत गुप्त नाटक के लिए ओनेसिस अवार्ड के जूरी मेंबर भी रह चुके हैं।
डॉक्टर भरत गुप्त, आपका बहुत बहुत मैं स्वागत करती हूँ जो आप हमारे लोकसभा टीवी के स्टूडियो आए। आप जाने माने साहित्यकार, कलाविद, संगीतज्ञ और कला मर्मज्ञ हैं। Indira Gandhi National Centre for the Arts के एग्जीक्यूटिव ट्रस्ट बोर्ड मेंबर भी हैं। आपसे आज कला और कला के विभिन्न पहलुओं पर हम संवाद करेंगे। एक बार फिर आपका अभिनंदन करते हुए मैं जानना चाहूँगी और हमारे दर्शक जानना चाहेंगे कि एक कलाकार शास्त्रीय संगीत के और नृत्य के और विभिन्न कलाओं का जो हमारा जो प्राच्य वांग्मय है, है तो सब संस्कृत में, लेकिन उस वांग्मय को एक कलाकार किस तरह से देखता है और एक कला मर्मज्ञ आपके जैसा और कलाविद उसको किस तरह से देखता है, उसकी क्या उपयोगिता दोनों के लिए है, इस पर आप प्रकाश डालें।
धन्यवाद कुमुद जी।
मुझे बड़ी खुशी है कि आपने मुझे ये मौका दिया और आपके प्रश्नों का यथाशक्ति उत्तर दूँगा। आपका प्रश्न गंभीर है और आज की जो परिस्थिति है उसके ऊपर भी एक प्रकाश डालने की इच्छा होती है आपके प्रश्न के उत्तर में। एक तो परिस्थिति होती है हमारे कलाकारों की कि आज हमारे कलाकार कहाँ हैं, और दूसरे एक हमारी परंपरा की। तो कलाकारों की आज के युग में शास्त्र के प्रति जो प्राचीन वांग्मय है और जो उसमें विचार हुआ है उसके प्रति अब एक जिज्ञासा बढ़ती जा रही है।
हम्म।
पिछले कुछ 200-300 साल में ये कहना चाहिए कि वो बहुत कम हो गई थी, लेकिन अब एक नया दौर आ रहा है। क्योंकि भारत में जो माना गया है वो ये माना गया है कि जो शास्त्र भी हैं हमारे, कला से संबंधित हों, धर्म से संबंधित हों, राजनीति से हों, वो प्रयोग के लिए हैं।
जी। हम्म।
वो ऐसा अक्सर लोग समझते हैं सिर्फ पढ़ने पढ़ाने के लिए, वाद विवाद करने के लिए या समाज के ऊपर कोई नियंत्रण करने के लिए, किसी प्रकार का ब्राह्मणवाद लादने के लिए, ऐसा नहीं है बिल्कुल। ये सारे के सारे प्रयोग शास्त्र हैं। ये इसलिए हैं कि जो भी आप दुनिया में करना चाह रहे हैं तो उस विषय को आप बहुत अच्छी तरह लोकहित में, यानी लोगों के व्यापक हित में उसको अप्लाई कर सकें।
जी।
तो कला में भी यही है। जैसे अच्छा शासन चलाने के लिए अर्थशास्त्र की रचना हुई, तो इसीलिए हमारे यहाँ एक बहुत बड़ी परंपरा है कि कलाएँ सबके लाभ में काम कैसे करें, सबको आनंद कैसे दें, तो शास्त्रों की रचना उसी लिए हुई।
हम्म हम्म। बहुत सुंदर। जैसे कि हमारे वांग्मय का बहुत एक अहम हिस्सा है हमारे नाट्यशास्त्र, हमारा संगीत रत्नाकर और नाट्यशास्त्र से जुड़ा हुआ अभिनव गुप्त की आ, की टिप्पणियाँ उसके ऊपर भरत के नाट्यशास्त्र पे।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आपके जैसा कलाविद, कला मर्मज्ञ जब नाट्यशास्त्र की कार्यशाला आप लेते हैं, कई जगह पर आप लेते हैं, तो नाट्यशास्त्र की जो बारीकियाँ हैं वो संगीतकार के लिए या नर्तक के लिए, शास्त्रीय नर्तकों के लिए किस तरह से उपयोगी हैं और आप लोग उसको किस तरह से देखते हैं और आज के परिप्रेक्ष्य में हम उसके विद्यार्थी, उसके शोधकर्ता उसका कैसा लाभ उठा सकते हैं, इसके बाद में कुछ आप साझा करें।
जी हाँ, मैं आपको व्यक्तिगत अनुभव बताता हूँ।
जी।
मैंने विधिवत दस वर्ष पंडित उमाशंकर मिश्र जी से सितार और सुरबहार की शिक्षा ली, और जब वो शिक्षा एक दो वर्ष तक चलती रही तब मेरे मन में ये जिज्ञासा हुई, क्योंकि मैं कुछ एक प्रोफेसराना किस्म का व्यक्ति रहा हूँ, तो कि इसका डिसिप्लिन क्या है और इसका एक मेथडोलॉजी क्या है, किसी ने इस पे लिखा है, सोचा है।
जी। हम्म हम्म। हम्म।
तब मुझे स्वामी कृपालवानंद गुजरात में एक बहुत बड़े योगी थे और जिसको आज हम म्यूजिकोलॉजिस्ट कहते हैं या संगीत शास्त्री थे, तो उन पर गया मैं और उन्होंने मुझे नाट्य शास्त्र का अध्ययन कराया। तो देखिए, शास्त्र किसी भी हम काम को अच्छे से अच्छा कैसे करें, कुशलता से कैसे करें, इसी का उपाय होता है।
जी।
शास्त्रम इति शासनोपायम।
हम्म, बिल्कुल।
अब शासन से यहाँ अर्थ है discipline, proper way of doing it, कि जोर जबरदस्ती नहीं है, धौंस नहीं है या बहुत अपने आप को ऊंचा समझना नहीं है, पर अच्छे से अच्छे ढंग से कुशलता से उसको हम कर सकें, यही है। तो जिस समय में जैसा व्यवहार होता है संगीत में या नृत्य में, शास्त्र उसके बारे में चर्चा करता है, उसमें क्या-क्या हो रहा है वो हमें बताता है, और उसमें क्या और हो सकता है, क्या उसकी संभावनाएं हैं, क्या उसमें और जोड़ा जा सकता है, उसका भी हमको रास्ता दिखाता है।
जी, जी।
नाट्यशास्त्र के बहुत से अध्यायों में ये कहा गया है कि मैंने इतना बता दिया, लेकिन अगर आपको दुनिया में कहीं कुछ और नज़र आ रहा है, व्यवहार में, कला के अंदर कहीं लोग प्रयोग कर रहे हैं, तो उसको भी जोड़ दीजिए। और जो अंतिम श्लोक है वो यही कहता है, यानी छत्तीसवें अध्याय का अंतिम श्लोक यही कहता है कि मैंने ये सब कह दिया, अब आपको जो और समझ में आ रहा है इस विद्या को और अच्छा करने के लिए, तो आप कीजिए। तो शास्त्र को लेकर चलकर हम आज अपने गायन को, वादन को, नृत्य को बहुत परिष्कृत कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। जैसे कि संगीतकारों के लिए श्रुति, नाट्यशास्त्र में श्रुति, बाईस श्रुतियों का इतना बढ़िया उसका एक उन्होंने पूरा एक उसकी विवेचना है और किस तरह से षड्ज ग्राम में, मध्यम ग्राम में उसका उसकी उपयोगिता है।
जी। जी।
ऐसे ही चौथे अध्याय में नर्तकों के लिए भाव भंगिमा कैसे रहे, कद कर मुद्राएं कैसे रहें, आँखों की भंगिमा कैसी रहे, ग्रीवा कैसी रहे। तो आपने जो इतना अध्ययन किया है और निरंतर कार्यशालाएं नाट्यशास्त्र पर आप लेते आए और कई जगह पर नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा में और अभी जेएनयू में और कई विश्वविद्यालयों में आपने कार्यशालाएं ली, तो नई पीढ़ी का कैसा रुझान आप पाते हैं शोधकर्ताओं का, या संस्कृत के विद्यार्थी ज़्यादा आते हैं?
जी।
नाट्यशास्त्र को आज अ, कौन अपनाता है और कौन उससे फ़ायदा उठाता है, हम जानना चाहेंगे, हमारे दर्शक जानना चाहेंगे कि उसकी उपयोगिता युवा पीढ़ी में ज़्यादा है कि सधे हुए कलाकारों में ज़्यादा है।
निस निस्संदेह ज़्यादा है।
जी जी।
सधे हुए कलाकार मैं उम्मीद करता हूँ कि आने लगेंगे, लेकिन अभी जो नई पीढ़ी है, जो युवा और युवतियाँ हैं, उनके मन में बहुत जिज्ञासा है, वो खुले मन से सुनते हैं।
जी। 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 जी।
और नाट्यशास्त्र केवल थिएटर या नाट्य का ही ग्रंथ नहीं है, वो हमारी सारी विद्याओं की शुरुआत है और वो एक अद्भुत ग्रंथ है, केवल भारत के इतिहास में ही नहीं, विश्व के इतिहास में।
हम्म। हम्म।
विश्व में देखिए साहित्य, संगीत, नृत्य इत्यादि सबके ऊपर दो ही ग्रंथ हैं सारे सारे विश्व के इतिहास में। एक भारत का नाट्यशास्त्र है और एक यूनान का ग्रंथ है एरिस्टोटल यानी अरस्तु का, जिसको हम उनका काव्यशास्त्र या पोएटिक्स या पेरीपीतिकी कहते हैं ग्रीक में।
जी। जी जी।
तो यही दो हैं जो प्राचीन परंपरा को उजागर करते हैं। कि किस विद्या को हम कैसे सोचें, उस उसका दर्शन भी क्या है, उसका गंभीर अर्थ भी क्या है।
हम्म।
ये दो ग्रंथ हैं और भारत का नाट्यशास्त्र बहुत विस्तृत है और उसने आगे चलकर एक बड़ी श्रृंखला शास्त्रों की पैदा की।
हम्म।
नाट्यशास्त्र से अनुप्राणित होकर नहीं लिखे गए होंगे तो कम से कम 200-250 छोटे बड़े शास्त्र लिखे गए।
जी। जी।
भारत में जितने कला से संबंधित शास्त्र लिखे गए हैं और अभी भी लोग उसमें रुचि रखते हैं लिखने में, एक बहुत बड़ी परंपरा है।
पूरा एक स्कूल बन गया एक तरह से, एक पूरी हाँ, हाँ, परंपरा है। जी।
नाट्यशास्त्र है, उसके कुछ एक हज़ार वर्ष बाद बृहद्देशी है, उसके बाद फिर अभिनव गुप्त की अद्भुत व्याख्याएँ हैं, कश्मीर दर्शन के बड़े बड़े आचार्य हैं, उसके बाद पार्श्वदेव हैं, फिर संगीत रत्नाकर है, और फिर इस तरह से हम आगे बढ़ते हैं।
बिल्कुल। जी जी। जी जी। जी। जी।
बीच में भी बहुत से ग्रंथ आते हैं।
जी जी।
और
उस पर आपका स्वयं का भी नाट्यशास्त्र पर जो आपने किताब लिखी है वो भी निहित है।
जी मेरी हाँ, मेरी ये पुस्तक है dramatic concepts Greek and Indian.
जी। जी। Dramatic concepts ji. जी।
तो ये पुस्तक चौरानवे में प्रकाशित हुई थी और चार पांच बार छप चुकी है।
जी। जी।
तो इसमें तुलनात्मक अध्ययन है।
जी बिल्कुल।
जो लोग ये कहते हैं कि यूनानी नाट्य तो वेस्टर्न परंपरा है, तो मैंने उसका पूरी तरह से खंडन किया है।
जी जी जी। जी जी जी।
और मुझे ये अवसर मिला कि मैंने विश्व के जितने भी बड़े बड़े विश्वविद्यालय हैं उनके अंदर जो ग्रीक स्टडीज़ और इंडियन स्टडीज़ सबके जो विभाग हैं उन सब में भाषण किए हैं।
जी भरत जी, हम नाट्य परंपराओं पर ख़ास करके हिंदुस्तानी और यूनानी पर आगे बातचीत करेंगे।
जी। हाँ।
समय हो रहा है एक छोटे से ब्रेक का और हम चाहते हैं कि एक छोटे से ब्रेक के बाद हम लौटें और नाट्य पे जो आपने काम किया है उसके विषय में हम संवाद करें। तो हम अपने दर्शकों से अनुरोध करेंगे कि हम छोटे से ब्रेक के बाद वापस लौट रहे हैं और संवाद जो है वो संवादों का सिलसिला नाट्य परंपरा पर भरत जी के साथ अभी होने वाला है। आप कहीं न जाएं, हमारे साथ यहीं बने रहें कला संवाद में। कला संवाद में एक बार फिर हम चर्चा कर रहे हैं और संवाद कर रहे हैं जाने माने हस्ती कलाविद कला मर्मज्ञ डॉक्टर Bharat Gupt जी से। और भरत जी, आप हमें बतला रहे हैं कि नाट्य में, नाट्यशास्त्र से नाट्य की तरह अग्रसर होए तो नाट्य में और ख़ास तौर से भारतीय नाट्य परंपराओं में, क्योंकि इतनी प्राच्य है वो, वैदिक है, और यूनानी नाट्य परंपराओं में क्या समानताएं, क्या असमानताएं हैं और क्या दोनों का जो इतिहास है, पाँच हज़ार साल पूर्व हम मान के चलें कि कहीं वो एक दूसरे से पहले भिन्न थी, अब समान है। आप तो दक्ष हैं, ये विषय पे पारंगत हैं, इस पर आप कुछ बातें हमारे दर्शकों के साथ आज साझा करेंगे तो हमें बड़ी प्रसन्नता होगी।
धन्यवाद कुमुद जी। देखिए, सामान्य तौर पर ये मान लेते हैं लोग कि east is east, west is west, और ये एक यूरोपीय लोगों के द्वारा बहुत बड़ा प्रवाद खड़ा किया गया कि ग्रीस जो है वो वेस्ट है और यूरोप के लोग उसके उत्तराधिकारी हैं।
जी। हम्म। हम्म, हम्म।
अब ये सर्वथा असत्य है जो उन्होंने अपने हित में अपनी संस्कृति के लिए एक पूरी योजना बनाई। वास्तविक स्थिति ये है, इतिहास ये है कि जो अति प्राचीन काल में भारतीय संस्कृति थी, वैदिक वांग्मय था और उससे अनुप्राणित जो विचारधाराएं थीं और जीवन पद्धतियां थीं उनमें और जो बहुत ही प्राचीन यूनानी संस्कृति के हमको साहित्य के द्वारा अवशेष मिलते हैं उनमें बहुत बड़ी समानता है। और ये कहा जाए कि मौलिक रूप से वो लगभग एक सी हैं। जैसे अब दो चार बातें उसको सोचने की हैं, वही बातें नाट्य में और संगीत में और कला में आ जाती हैं कि मनुष्य और जो दिव्य है उन दोनों में एक अटूट संबंध है।
हम्म, हम्म।
तो देवता आएंगे मानव जाति की स्त्रियों में बच्चे भी पैदा करेंगे, जो मनुष्य हैं वो तपस्या के द्वारा ऊपर उठ जाएँगे।
हम्म। हम्म हम्म।
तो ऐसा दोनों संस्कृतियों में हमें मिलता है, दोनों के साहित्य में हमको मिलता है, और दोनों के जो नाटक लिखे गए हैं उसके अंदर जो कथाएँ हैं, जिनको मिथ्स कह देते हैं आजकल अंग्रेज़, उनमें भी हमको मिलता है।
हम्म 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 हम्म। जी। तो जैसे ग्रीक ट्रेजेडी रही, त्रासदी का जो नाट्य रहा, तो क्या हमारे रंगकर्मियों ने भी, जिन्होंने लिखे पुराने नाट्य, हमारे यहाँ भी कुछ जैसे इडिपस रेक्स है, एंटीगनी है, इस तरह की चीज़ें हमारे नाट्यों में भी परंपरा रही क्या?
जी जी हाँ जी जी हाँ।
जी।
देखिए ऐसा है कि ये एक बहुत बड़ी गलती, एक भ्रम पैदा कर दिया गया कि ग्रीस के नाटक दुखांत होते थे।
हम्म। जी।
जो जो उनके साहित्य को भीतर से जानते हैं या मौलिक भाषाओं में पढ़ते हैं, जैसे मैं जानता हूँ, तो यूनानी लोग कभी भी दुखांत नाटक नहीं लिखते थे। ट्रेजेडी का अर्थ दुखांत नहीं होता था।
हम्म हम्म।
ट्रेजेडी में तीन नाटक लिखे जाते थे, जिसमें पहला दुखांत होता था, दूसरा एक समाहार की तरफ बढ़ता था और तीसरे में पूरा एक शांति स्थापित हो जाती थी।
हम्म। हम्म। सुखांत हम्म।
तो ये उनकी परंपरा थी। अब यूरोप ने केवल पहले को पकड़ लिया, तो शेक्सपियर ने, रासीन ने, इन सबने दुखांत नाटक लिखे।
हम्म हम्म।
उससे ये प्रवाद हो गया कि tragedy is an unhappy ending play, और हम उसको लिखते हैं, पढ़ाते हैं, पढ़ाते हैं और मानते हैं, लेकिन सच वो बिल्कुल नहीं है।
हम्म। हम्म। और हमारे पुराने रंगमंच जो पुराने
और हमारे पुराने रंगमंच में कई प्रकार की विधाएँ थीं।
हम्म।
कुछ दुखांत, अति दुखांत नाटक होते थे, जैसे उरुभंग है, जिसमें स्त्रियों का विलाप और दुर्योधन की जांघ को तोड़ने का विवरण, ये सारी चीज़ें हैं।
हम्म हम्म हम्म। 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 हम्म।
अत्यंत दुखांत है।
हम्म हम्म।
सुखांत नाटक भी हैं और हास्य के नाटक भी हैं, परिहास के भी हैं, प्रहसन भी हैं।
हम्म हम्म। विदूषक का बहुत बड़ा हाँ हाँ हाँ।
और विदूषक तो हमेशा राजा को थोड़ा छोटा करने के लिए होता था, जैसे आज कार्टूनिस्ट होता है कि जो प्रधानमंत्री पर कार्टून बनाता है एक स्वस्थ प्रजातंत्र में।
हम्म हम्म हम्म। हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो ये परंपरा तो भारत की रही है।
हम्म।
अब मुश्किल ये है कि भारतीय ग्रंथों को पिछले पचास वर्षों में विशेषकर नेहरूवाद के अंतर्गत तिरस्कृत कर दिया गया, उनको विश्वविद्यालयों से निकाल दिया गया।
हम्म। हम्म हम्म।
उनका अध्ययन ये माना गया कि ये तो वही पुरातन पंथी काम है, पोंगा पंथी है, पंडिताई है, इसको मत पढ़ो, संस्कृत को मत पढ़ो, संस्कृत देश को जोड़ती नहीं है।
हम्म हम्म।
इस प्रकार का जो एक पूरा वातावरण बना, वो हमारे बौद्धिक विकास के लिए बहुत अहितकर रहा है।
हम्म हम्म। हमारी अवधारणाएँ जो हैं उसमें विचलन बहुत हुआ उस उससे।
हाँ, और ये सब हमने, ये हम कहते हैं कि संहार हुआ औरों के द्वारा, विदेशियों के द्वारा, लेकिन सत्तर वर्ष में नेहरूवाद ने जितना हमारा संहार किया है बौद्धिक, वो तो शायद कई सौ वर्षों में नहीं हुआ।
जी। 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 हम्म हम्म। जी, आपकी अपनी जो किताब है ड्रामेटिक कॉन्सेप्ट्स जो यूनानी और भारतीय नाट्य के ऊपर आधारित है, उसमें आपने जो बातें कही हैं वो किस बात की तरफ इंगित करते हैं, किस बात की पुष्टि करते हैं कि नाट्य में समानताएँ आप ज़्यादा मानते हैं दोनों धाराओं में?
जी। देखिए, कहीं भी विचार की समानता होती है,
हम्म।
लेकिन व्यवहार का भेद होता है, क्योंकि व्यवहार तो जहां आप जिस भूमि पे जिस जगह जी रहे हैं, कौन सी आबो हवा है उसके हिसाब से होगा।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी।
तो ग्रीक थिएटर की एक शक्ल थी, बहुत बड़े बड़े एम्फी थिएटर थे, वो मास्क पहनते थे, उस प्रकार से वो नाटक को करते थे। लेकिन उसमें साहित्य यानी काव्य, उसमें संगीत, उसमें नृत्य, उसका एक निरंतर अद्भुत संगम होता था और उसके द्वारा ही अपनी बात को कहा जाता था।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
उसमें से संगीत निकाल दो तो कुछ नहीं बचेगा, नृत्य निकाल दो तो कुछ नहीं बचेगा।
बिल्कुल। जी।
ऐसे ही भारत में था।
हम्म, हम्म।
भारत के अंदर भी ये तीनों चीज़ें निरंतर हमारे रंग भूमि पर, हमारे स्टेज के ऊपर निरंतर ये तीनों चीज़ें रहती थीं।
वाह।
और क्योंकि सिद्धांत क्या है इसके पीछे, अब सिद्धांत दोनों का एक है कि जो भी नाटक में होगा वो मनसा वाचा कर्मणा, और संस्कृति का भी यही सिद्धांत है कि मन से होगा काम, वचन से होगा और शरीर से होगा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी। वचन से और कर्मों से होगा। जी, और हमारे तो जैसे प्राच्य ग्रंथ जितने वांग्मय की हमने बात की, तो हम अगर अपने संस्कृति के पन्ने या अपने साहित्य या अपने विविध कलाओं के पन्ने और उसके बारे में पता करना चाहें तो हमारे धर्मशास्त्र के ग्रंथों तक वो बातें जो हैं निहित हैं। आपने तो उतना अध्ययन किया है कला मर्मज्ञ होने के नाते, तो आप इस पर प्रकाश डालें कि जी।
देख देखिए, धर्मशास्त्र जो है
जी।
वो समग्रता को लेता है।
हम्म।
वो सिर्फ जिसको हम सामान्य तौर पे पूजा पाठ धर्म कह देते हैं उसको नहीं लेता।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
वो जितने भी जीवन के आयाम हैं, धर्म अर्थ काम मोक्ष, चारों को लेता है।
हम्म।
और उसमें आ, आती है कला, क्योंकि कला के बिना आप एक सुंदर, स्वस्थ और प्रसन्न जीवन नहीं बना सकते।
हम्म। हम्म, हम्म।
और जो लोग जीवन के द्वेषी होते हैं, जो श्रृंगार के द्वेषी होते हैं, स्त्रियों के द्वेषी होते हैं, वो धर्म के विमुख होकर एक्सट्रीमिस्ट और टेररिस्ट हो जाते हैं।
हम्म। हम्म।
ये बार बार हम संस्कृति में आज ही नहीं देख रहे हैं, पिछले 50-60 साल में ये पूरे हज़ारों साल से हमने इसको देखा है कि मूर्तियों को तोड़ने वाले ऐसे ही लोग थे जिनको कला से ही नहीं, जीवन से ही एक घृणा थी।
बहुत सुंदर। हम्म, हम्म।
तो इस तरह के भाव उत्पन्न न हो,
हम्म, हम्म, हम्म।
वो मूल्य की स्थापना भारत में हुई।
हम्म।
और उच्च कोटि की जो संस्कृति है, यूनानी संस्कृति भी रही, उसके अंदर भी। देखिए अब धर्मशास्त्र में क्या कहा जा रहा है याज्ञवल्क्य स्मृति में, वीणा वादन तत्वज्ञो जाति श्रुति विशारदः तालज्ञो च अप्रयासेन मोक्ष मार्गम नियच्छति।
हम्म। बहुत सुंदर।
कि जिसको वीणा वादन का तत्व समझ में आता हो, जाति और श्रुति यानी ये स्केल्स थे एंशिएंट टाइम्स के, जो उनके मर्म को जानता हो, यानी आज जो जैसे थाट इत्यादि, मेल इत्यादि को जो जानता हो, ताल को जानता हो, वो बिना अधिक प्रयास किए मोक्ष की तरफ यानी आनंद की तरफ चला जाए।
हम्म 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 हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। बहुत सुंदर। भरत जी, बातें बहुत हैं और संवाद जो है संस्कृति पर आपके जैसा विद्वान हमारे स्टूडियो में जैसे आज उपस्थित हैं, कभी समाप्त नहीं हो सकता। हम फिर चाहेंगे कि आप आएँ और हमारे साथ और भी संवाद करें विभिन्न कलाओं पर, लेकिन समय पूरा हो चुका है। हम आपका बहुत धन्यवाद करते हैं कि आज आप हमारे बीच आए और दर्शकों के साथ आपने इतने ज्ञान ध्यान की बातें साझा की। और आप सही कह रहे हैं कि हम अगर अपने शास्त्रों की तरफ और अपने प्राच्य विद्याओं की तरफ अग्रसर होंगे तो अपने संस्कृति की पहचान बनाए रखेंगे और कभी भी हम अपने इतिहास से और संस्कृति से विमुख नहीं होंगे। और ये सबसे बड़ा कला का संवाद आज हम अपने कार्यक्रम से अपने दर्शकों को देना चाहते हैं। आप हमारे साथ हैं कला संवाद में, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद करती हुई मैं आपसे विदा लेती हूँ।